भारतीय संस्कृति को ऐसे ही सबसे बेस्ट संस्कृति नहीं माना जाता है। एक एग्जाम्पल से आपको समझाता हूं। एक निरीक्षर जो गृहिणी है, या मैं आपसे बोलूं कि गांव की एक महिला है, जब अभी घर में कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य होता है ना, तो घर के दरवाजे पे क्या लिखा जाता है? शुभ और लाभ। जब गृह प्रवेश की गतिविधि होती है, कोई भी कार्यक्रम होता है, ऑफिस, नई ऑफिस बनती है या नया कार्य शुरू होता है, हर जगह एक व्यापारी भी लिखता है अपने बिजनेस को स्टार्ट करने में शुभ और लाभ। यानी इन दोनों शब्दों का मीनिंग आप जानते हैं क्या है? इसका सिंपल मतलब है साहब कि पहले शुभ कर्म करो तब आपको लाभ मिलेगा। यानी पहले शुभ आएगा फिर लाभ आएगा। आप जीवन में लाभ लेने के लिए मत निकलो, आप जीवन में शुभ कर्मों को करने के निकलो, लाभ अपने आप पीछे आएगा। एक छोटा सा कोट भी कहते हैं, अरे कर्म जो तेरे अच्छे, कर्म जो तेरे अच्छे, किस्मत तेरी दासी, और नीयत तेरी अच्छी, घर ही मथुरा काशी। साहब यहाँ कर्म पहले आएगा, लाभ बाद में आएगा। तो ये शुभ और लाभ की तरह अधर्म जब होता है तब धर्म आएगा, जब असत्य आया तो सत्य भी आएगा, जब अंधकार आया तो उजाला भी आएगा। ये बात को हम माने, जीवन में इन छोटी छोटी चीजों में बहुत रहस्यमय बातें लिखी हुई है। हमारे भारत के ग्रंथों को पढ़ो आप, आप उनको पढ़कर आप अपने आप में एक नई चेतना, नई ऊर्जा को आप महसूस करोगे। मैं भारत के सभी बच्चों से आग्रह करता हूं, सभी वर्ग के लोगों से आग्रह करता हूं, आप अपने भारत के सभी ग्रंथों को उठाएं और पढ़ें और उनकी बातों को अपने लाइफ में एग्जीक्यूट करने की कोशिश करें। आप जीवन में हर मुकाम हासिल कर पाएंगे। इसी प्रकार की मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल वीडियो के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।